Hello everyone, welcome to this channel. इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं kalachuri dynasty के बारे में, जो कि early medieval पीरियड की एक इंपॉर्टेंट डायनेस्टी समझी जाती है, जिसने साउथ इंडिया को रूल किया। इसने आज के मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र वाले रीजन को रूल किया। इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं इसके इंपॉर्टेंट रूलर्स के बारे में, इसका history में कंट्रीब्यूशन क्या रहा, इसका ओरिजिन से लेकर डिक्लाइन सब डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। This is little bit about me. So अगर हम इसके इंट्रोडक्शन की बात करें तो ये डायनेस्टी early medieval पीरियड की एक इंपॉर्टेंट डायनेस्टी है। early medieval पीरियड को समझना यहाँ पे जरूरी होता है, हो जाता है। early medieval पीरियड वो पीरियड history का जब ancient Indian history का जो पीरियड है वो एंड होता है और medieval Indian history का जो पीरियड है वो शुरू होता है। उन दोनों पीरियड यानी कि एंशिएंट और मेडिवल पीरियड के बीच का जो समय है उसको हिस्टोरियंस early medieval पीरियड बोलते हैं। और ये डायनेस्टी early medieval पीरियड की एक इंपॉर्टेंट डायनेस्टी रही। इसने रूल कहाँ पे किया? इसने रूल किया साउथ इंडिया में, आज के मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र वाले रीजन में। आप कह सकते हैं काफ़ी हद तक जो कि सेंट्रल इंडिया भी कवर कर रहा है। इस डायनेस्टी ने अपनी एग्जिस्टेंस को बनाए रखा सिक्स से ट्वेल्थ सेंचुरी में, क्योंकि early medieval पीरियड जो शुरू होता है वो टेंथ ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास रहता है, तो हमें ये चीज़ ध्यान में रखनी है। चलिए बात कर लेते हैं इसके इंपॉर्टेंट रूलर्स के बारे में। कोकाला इसके फर्स्ट इसके इंपॉर्टेंट रूलर है जिन्होंने, जैसे ऐसा माना जाता है कि इन्होंने इस डायनेस्टी को फाउंड किया 845 एडी में। इन्होंने रूल किया काफ़ी समय तक एंड इनके टाइम पर जो कैपिटल बनी इस डायनेस्टी की वो थी त्रिपुरी। एंड आज ये लोकेटेड है जबलपुर डिस्ट्रिक्ट में, जो कि मध्य प्रदेश का एक इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट है आज। इसके अलावा इसकी और भी कैपिटल्स रहीं जैसे कलिंजार, महाकोशाला, राजनंदगांव। अब बात कर लेते हैं दूसरे इंपॉर्टेंट रूलर के बारे में, कीर्तिवर्मन फर्स्ट। कीर्तिवर्मन फर्स्ट जो थे उनको क्रेडिट जाता है इस डायनेस्टी के एक्सपेंशन के बारे में। उन्होंने इस डायनेस्टी का एक्सपेंशन किया बाकी अलग-अलग रीजन्स में, उन तमाम जगहों पे जो उसके एडजेसेंट थी, आसपास थी। इन्होंने इसका एक्सपेंशन किया और पावर को कंसोलिडेट किया अपने आप में। इसके अलावा अगर दूसरे रूलर की बात करें जो इंपॉर्टेंट रूलर रहे वो है कुसाला, जिनका रेन इंपॉर्टेंट था कल्चरल डेवलपमेंट के लिए। उन्होंने आर्ट एंड आर्किटेक्चर को पेट्रोनेज दिया, संरक्षण दिया। इसके बाद जो इंपॉर्टेंट रूलर हो जाते हैं इस डायनेस्टी के वो है सोमेश्वरा फर्स्ट। सोमेश्वरा फर्स्ट को याद रखा जाता है उनके मिलिट्री कैंपेन्स की वजह से, जिन्होंने अपनी पावर को और स्ट्रेंथन किया और सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन को सेटअप किया। सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन मतलब सारी पावर को अपने हाथ में लिया और जो डिसेंट्रलाइज्ड लेवल पे या आप कह सकते हैं लोकल लेवल पे जो पावर एलिट्स थे उनकी पावर को वीकन किया, उनको कमज़ोर किया और सारी पावर सेंट्रलाइज कर ली। आर्ट एंड आर्किटेक्चर की अगर फील्ड में देखें इनका कंट्रीब्यूशन तो हम देखेंगे कि एक इम्पोर्टेंट फील्ड में एक इम्पोर्टेंट जो टेंपल था इनके समय खजुराहो में, कंदारिया महादेव टेंपल, वो दिखाता है किस तरह का आर्किटेक्चर इनका था, किस तरह से इंट्रिकेट कार्विंग हमें उसमें देखने को मिल रही है, स्कल्पचर और सब चीज़ें। ये दिखाता है कि इनके समय पर आर्किटेक्चर कितना फ्लरिश करा। इसके अलावा अगर हम बात करें लिटरेचर और बाकी कंपोजिशंस की, तो संस्कृत लिटरेचर्स कंपोज किए गए इस पीरियड में, पोइट्स एंड स्कॉलर्स को पैट्रोनेज दिया गया। अब इसके डिक्लाइन की बात कर लें तो डिक्लाइन में सबसे पहला रीज़न जो माना जाता है वो इंटरनल स्ट्राइफ है। काफ़ी हिस्टोरियंस मानते हैं कि इस डायनेस्टी का डिक्लाइन के पीछे इसी का इंटरनल वीकनेस थी, और वो इंटरनल वीकनेस थी सक्सेशन कॉन्फ्लिक्ट। इसी के आगे आने वाले जो रूलर्स थे उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स होने लगे सक्सेशन को लेके कि कौन सक्सीड करने वाला है, कौन किंग बनेगा। इस वजह से इंटरनल स्ट्राइफ को इसका डिक्लाइन का रीज़न माना जाता है। काफ़ी हिस्टोरियंस मानते हैं कि राइवल डायनेस्टी भी एक दूसरा कारण रहा होगा इसके डिक्लाइन का, और वो मानते हैं कि जो विदेशी हमले रहे, आप कह सकते हैं इसके आसपास के जो डायनेस्टीज़ थी उन्होंने इन पे अटैक किया, जैसे राष्ट्रकूटास, चालुक्यास। इसके अलावा इसका इकोनॉमिक डिक्लाइन भी है। काफ़ी हिस्टोरियंस मानते हैं कि ट्रेड रूट्स डिस्टर्ब होने की वजह से और रिसोर्सेस इफेक्टिव सस्टेनेबिलिटी ना होने की वजह से भी इसका डिक्लाइन होता नजर आया। कल्चरल शिफ्ट्स भी काफ़ी लोग मानते हैं कि इसके डिक्लाइन के पीछे एक रीज़न रही होगी, और वो मानते हैं कि इसके जो पावर थी और जो इन्फ्लुएंस था, कुछ you know so to say religious patronage दिया जाता था, उसमें शिफ्ट देखने की वजह से इनका डिक्लाइन हुआ। चलिए, I guess आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी, and thank you for watching the video. Thanks.